सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 28 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। CLASS6 की worksheet है, विषय हिंदी है, 22 OCTOBER 2021 की worksheet है। तो स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, अभी तक हमने प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त के भाग 1 और 2 को पढ़ा, जिसमें हमने जाना कि कैसे केशव और श्यामा चिड़िया के अंडों की देखभाल करते हुए उन्हें सारी सुख सुविधाएं देने की कोशिश करते हैं, परंतु फिर भी अंडे कॉर्निश से नीचे गिर जाते हैं। चलिए आगे जानते हैं। केशव घबराकर उठा और दौड़ा हुआ बाहर आया तो क्या देखता है कि तीनों अंडे नीचे टूटे पड़े हैं और उनसे कोई चूने की सी चीज़ बाहर निकल आई है। पानी की प्याली भी एक तरफ टूटी पड़ी है। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सहमी हुई आंखों से ज़मीन की तरफ देखने लगा। श्यामा ने पूछा, बच्चे कहाँ उड़ गए भैया? केशव ने करुण स्वर में कहा, अंडे तो फूट गए। श्यामा ने पूछा, और बच्चे कहाँ गए? केशव बोला, तेरे सर में। देखती नहीं है, अंडों से उजला उजला पानी निकल आया है। वहीं तो दो चार दिन में बच्चे बन जाते। मतलब उसे पता चला कि बच्चे बने नहीं और अंडे टूट गए। माँ ने सोटी हाथ में लिए हुए पूछा, मतलब लाठी हाथ में लिए हुए पूछा, तुम दोनों वहाँ धूप में क्या कर रहे हो? श्यामा ने कहा, अम्मा जी चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। माँ ने आकर टूटे हुए अंडों को देखा और अम्मा गुस्से से बोली, तुम लोगों ने अंडों को छुआ होगा। अब तो श्यामा को भैया पर जरा भी तरस न आया। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े, इसकी उसे सज़ा मिलनी चाहिए। बोली, इन्होंने अंडों को छेड़ा था अम्मा जी। अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं। गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर सही विकल्प चुनिए। पहला है, अंडों को नीचे गिरकर टूटने पर उनमें से कौन सी चीज़ बाहर निकल आई थी? तो देखिए, पानी, छोटे बच्चे, छूने की सी चीज़ या कुछ नहीं। तो गा पे निशान लगाएंगे, छूने की सी चीज़। प्रश्न नंबर 2 है, चेहरे का रंग उड़ जाना मुहावरे का अर्थ है हैरान होना, परेशान होना, दुखी होना, सभी। तो इसका अर्थ है हैरान होना। सोटी शब्द का अर्थ है सीटी, डंडी, लाठी, सभी। तो लाठी इसका अर्थ है। प्रश्न नंबर 4 है, केशव घबराकर दौड़ा और बाहर आया तो उसने क्या देखा? तो इसका आंसर हम लिखेंगे बच्चों, केशव घबराकर दौड़ा हुआ बाहर आया तो उसने देखा कि अंडे टूटे हुए ज़मीन पर पड़े हैं और उनसे कोई छूने किसी चीज़ बाहर निकल आई है। प्रश्न नंबर 5 है, और बच्चे कहाँ गए? श्यामा के इस सवाल का केशव ने क्या जवाब दिया? तो इसका आंसर हम लिखेंगे, केशव ने कहा, तेरे सर में देखती नहीं है, अंडों से उजला उजला पानी निकल आया है। मतलब वो उसको ऐसे ही कहता है कि तेरे सर में गए अंडे, कि वो ऐसा सवाल पूछ रही है उससे, तो इसलिए वो कहता है तुझे दिख नहीं रहा कि अंडों से पानी बाहर निकल आया, इन्हीं के बच्चे बन जाते हैं, जो कि अंडे बेकार हो गए। तो बच्चे worksheet कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.